नमस्कार, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय योग विभाग आपका स्वागत करता है। मैं नीता देवलिया, मेरे साथ डेमोस्ट्रेशन में भावना बिष्ट हैं। आज के जो हमारे अभ्यास रहेंगे वे किसी भी विद्यार्थी, किसी भी व्यक्ति को योग का अभ्यास किस प्रकार प्रारंभ करना है, वे सभी सीरीज़ हम आपके सामने लेकर आए हैं। पवन मुक्तासन सीरीज़ जॉइंट्स मूवमेंट के साथ। तो चलिए सबसे पहले हम आएंगे प्रारंभिक स्थिति में, दंडासन की स्थिति में। दोनों हाथों को कमर के बगल में रख लें। सामने पैरों को फैलाते हुए दंडासन की स्थिति, पंजे खींचे हुए, नजरें सामने, कमर गर्दन बिल्कुल सीधी। इस स्थिति में यदि आप सहज महसूस नहीं करते हैं तो आप अपनी हथेलियों को पीछे की ओर रख सकते हैं। उंगलियों की दिशा पीछे की ओर रहेगी। सबसे पहले हम अभ्यास करेंगे पादांगुली नमन, टोज बेंडिंग। आपको केवल अपने पैरों की उंगलियों को हिलाना है। श्वास भरते हुए आप अपनी ओर खींचें, पैरों की उंगलियों को पीछे की ओर खींचते हुए, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर खींचेंगे। यही अभ्यास तीन से चार बार करेंगे। पुनः श्वास भरते पीछे की ओर लेकर जाएं, पूरा खिंचाव दें। श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर लेकर आएं, पूरे खिंचाव के साथ उंगलियों को। पुनः तीसरे राउंड में पीछे की ओर लेकर आएं, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए आगे। अंतिम बार करेंगे, श्वास भरते हुए पीछे की ओर, पुनः लंबा गहरा श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर खींचें। यह पहला अभ्यास पादांगुली नमन। अगला अभ्यास गुल्फ नमन। आप अपने पूरे पंजे को आगे व पीछे की ओर मोड़ेंगे, एंकल बेंडिंग। चलिए अब उंगलियां सीधी रहेंगी, पूरे पंजे को मोड़ना है। श्वास भरते हुए पंजे को अपनी ओर खींचें, श्वास छोड़ते हुए उसी प्रकार आगे की ओर। ध्यान रहे आपके घुटने बिल्कुल सीधे रहेंगे। श्वास भरते हुए पीछे की ओर, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर। तीसरा और अंतिम राउंड करेंगे। श्वास भरते हुए पीछे की ओर, पुनः लंबा गहरा श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर, आगे की ओर। यहीं से अगला अभ्यास करेंगे गुल्फ चक्र। आपको एंकल रोटेशन करनी है, बाएं से दाईं ओर। श्वास भरते हुए आगे की ओर लेकर आएं, श्वास छोड़ते आगे की ओर खींचें और पीछे की ओर लेकर आएं। पुनः श्वास भरते हुए पीछे, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर घुमाएं, श्वास भरते हुए पीछे, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर। अंतिम तीसरा चक्र पूरा करेंगे और यहीं से एंटी क्लॉकवाइज विपरीत दिशा में बाएं, दाएं से बाएं घुमाएं, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर लेकर जाएं, श्वास भरते हुए अपनी ओर। पूरा आपको गोल चक्र बनाने का प्रयास करना है रोटेशन के दौरान। यहाँ पर डेमोस्ट्रेशन में तीन तीन चक्र दिखाए जा रहे हैं। आप सुविधा अनुसार अभ्यास को बढ़ा भी सकते हैं। कंप्लीट एंकल जॉइंट रोटेशन आप कर रहे हैं सामने।
की ओर पैरों को फैलाते हुए यहीं से अगला अभ्यास करेंगे। अगला अभ्यास,
जानु नमन का।
बाएँ पैर को मोड़कर दोनों उंगलियों को लॉक कर लें। दोनों हाथों से इस प्रकार पकड़ें कि आपकी उंगलियाँ लॉक हो जाएँ थाई को। श्वास भरते हुए आप अपने पूरे पैर को सीधा करेंगे। आगे की ओर अधिकतम खिंचाव देंगे। श्वास छोड़ते हुए आपको अपनी घुटने को मोड़कर एड़ी को जंघा के पास लेकर जाना है। तीन चक्र करेंगे, पुनः श्वास भरते हुए आगे की ओर खींचें। श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर लेकर आए, अधिकतम जितना आप लेकर आ सकते हैं। पुनः श्वास भरते हुए आगे की ओर तीसरा चक्र। श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर। यहीं से पैर को सीधा करके दाएँ पैर से अभ्यास करेंगे। दाएँ पैर को उसी प्रकार मोड़ते हुए दोनों हाथों से पकड़ लें। पंजे को खींच कर रखें, पैर को हल्का सा उठाकर एड़ी को जंघा से लगाकर रखें। श्वास भरें, पैर को सीधा करें, आगे की ओर खींचते हुए। श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर लेकर आएँ। जंघा के पास श्वास भरते हुए आगे की ओर, श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर। अंतिम बार करेंगे, श्वास भरते हुए आगे की ओर, श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर।
जानु नमन का।
अभ्यास पूर्ण करने के बाद पुनः बाएँ पैर को मोड़ लें, दाएँ को सीधा रखते हुए। पुनः बाएँ पैर को मोड़ लें। यहीं से जो अगला अभ्यास होगा, नी रोटेशन आप करेंगे।
जानु घूर्णन।
आपको घुटने से मोड़कर चक्र बनाना है। श्वास भरते हुए पैर को अंदर से बाहर की ओर घुमाएँ, ऊपर की ओर लेकर जाएँ। श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर लेकर आएँ। पुनः श्वास भरते हुए ऊपर की ओर लगातार आप इसी प्रकार नी रोटेशन करेंगे। टू, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस प्रकार आपको गोल गोल सर्कल बनाने का प्रयास करना है। तीन से चार बार अभ्यास पूर्ण करने के बाद आप अपने पैर को विपरीत दिशा में घुमाएँगे। जिस प्रकार आप बाहर से अंदर की ओर लेकर जा रहे थे, अब अंदर से बाहर की ओर लेकर जाएँ। One, two, three, four, five, पाँच पाँच राउंड आप कर सकते हैं। अभ्यास को बढ़ाया भी जा सकता है। पुनः पैर को सीधा कर लें व यहीं से दाएँ पैर को मोड़ लें और धीरे धीरे आप पैर को बाहर से अंदर की ओर, बाहर से अंदर की ओर घुमाएँगे। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस प्रकार आप श्वास की लयबद्धता के साथ पैरों का रोटेशन कर रहे हैं। घुटने से थ्री, फोर, बिल्कुल आराम आराम से। फाइव, यहीं से विपरीत दिशा की ओर घुमाएँगे पैर को anti clockwise. One, two, three, four, last round complete करेंगे। फाइव, इस प्रकार हमने पाँच पाँच चक्र पूरे किए। पुनः दोनों पैरों को सीधा कर लें। यहीं से जो अगला अभ्यास रहेगा वह नी कैप कॉन्ट्रैक्शन रहेगा, जानु फलक आकर्षण, जिसमें आप अपने घुटनों को टाइट करते हुए हल्का सा दबाव ज़मीन की ओर देते हैं। आपके घुटने इसमें टाइट हो जाते हैं, लॉक हो जाते हैं और सांस छोड़ते हुए आप उन्हें ढीला कर देते हैं। पुनः श्वास भरते हुए घुटनों को आप पूरा खींचते हुए ज़मीन की ओर दबाव डालते हैं। श्वास छोड़ते हुए बिल्कुल ढीला छोड़ देते हैं। पुनः श्वास भरते हुए खींचते हैं व श्वास छोड़ते हुए ढीला करते हैं। यह अभ्यास आप पाँच से छः, छः से सात या दस बार तक कर सकते हैं, जितना भी आप करना चाहें। ध्यान रहे, यह अभ्यास घुटनों से संबंधित समस्या के लिए काफ़ी अच्छा है। जिनके पैरों में कड़ापन है, लचीलापन कम है, ये सारे पैरों के अभ्यास काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी प्रभावशाली अभ्यास है। अभ्यास पूर्ण होने के बाद दंडासन में आकर अगला अभ्यास अर्ध तितली आसन का करेंगे। धीरे से अपने पैर को मोड़कर जंघा के पास रख लें, जंघा मूल के पास। किसी भी पैर को आप मोड़कर रख सकते हैं, जंघा के ऊपर रख लें। और यहीं से अप एंड डाउन मूवमेंट करेंगे। श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर, श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर, श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। पुनः एक से दो बार और अभ्यास करें। श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। अंतिम बार करेंगे। श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, छाती की ओर लेकर जाना है। श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर, घुटने पर पूरा दबाव देते हुए ज़मीन से स्पर्श करवाना है। यहीं से दूसरे पैर से भी अभ्यास करेंगे अर्ध तितली आसन का। जिन्हें लगता है कि यह अभ्यास आप सहजतापूर्वक कर सकते हैं, वे इसका अगला पूर्ण तितली आसन भी कर सकते हैं इसे छोड़कर। चलिए यहीं से दूसरे पैर को मोड़कर अभ्यास करेंगे अर्ध तितली आसन का चार से पाँच बार। श्वास भरते हुए घुटने को छाती के पास लेकर जाएं, श्वास छोड़ते हुए ज़मीन की ओर दबाएं, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। चौथा चक्र करेंगे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। यहीं से अभ्यास पूरा करने के बाद दोनों पैरों को मोड़ लेंगे। पैर को सीधा करें, दोनों पैरों को मोड़ लेंगे। तलवों को आपस में इस प्रकार मिलाएँ कि आपके घुटने का खिंचाव बाहर की ओर रहे, नी पॉइंटिंग आउटसाइड। पंजे को अच्छी प्रकार पकड़ लेंगे जिससे कि आपकी एड़ी आपके जंघा मूल के अधिकतम पास रहे, आपके मूल के अधिकतम पास रहे। और यहीं से आपको अपने पैरों को श्वास भरते हुए ऊपर की ओर उठाना है, हाथों के पास, कोहनी के पास, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। धीरे धीरे यह अभ्यास बताया जा रहा है, इसे आप थोड़ा तेजी के साथ भी कर सकते हैं। श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर, लगातार अभ्यास जारी रखेंगे। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। अंतिम बार करेंगे, श्वास भरते हुए ऊपर, धीरे धीरे श्वास छोड़ते हुए नीचे। यही अभ्यास हम तेजी के साथ भी करेंगे, पाँच से दस बार तेजी के साथ अप एंड डाउन मूवमेंट करें। इस प्रकार आप लेग की स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, जिसका विशेष रूप से आपके थाई जॉइंट पर, हिप जॉइंट पर, थाई मसल्स, हिप मसल्स पर अच्छा खासा प्रभाव पड़ता है। यह आपको ध्यानात्मक आसन में बैठने के लिए आपके शरीर को, आपके पैरों को तैयार करता है, जिससे कि आप ध्यानात्मक आसन की सीरीज़ में बैठने वाले अभ्यासों में आगे बढ़ सकते हैं। चलिए यहीं से जो इसकी अंतिम स्थिति होती है, एक बार आप सामने देखेंगे किस प्रकार होती है। आप यहीं से दोनों हाथों का अपने घुटने के ऊपर रखकर इस प्रकार दबाव डालते हैं कि आपके घुटने पूरे ज़मीन से लग जाएं, कमर सीधी रहेगी, पंजे ज़मीन से लगे हुए और एड़ियां अधिकतम मूलाधार के पास। यह आपका पूर्ण तितली आसन की अंतिम स्थिति है। कुछ देर पाँच से दस सेकंड आप इसी स्थिति में रुक सकते हैं। यहाँ सामने पाँच second, one two three four five, release करेंगे विश्राम की स्थिति में। एक बार आप देखेंगे विश्राम की स्थिति में किस प्रकार आते हैं। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पंजे ढीले, उंगलियां बाहर की ओर ढीली रहेंगी। दोनों हाथों को कमर के पीछे, कंधे ढीले, आंखें बंद। इस प्रकार दंडासन में बैठकर विश्राम की स्थिति आप इस प्रकार बैठ सकते हैं। यहीं से जो अगला अभ्यास हम करने जा रहे हैं, अगला अभ्यास हाथों के जोड़ों के लिए काफ़ी प्रभावशाली अभ्यास है। तो आप किसी भी सहजतापूर्वक आसन में बैठ सकते हैं। आप चाहें तो सुखासन, आप चाहें तो दंडासन में भी बैठे रह सकते हैं। यदि कमर में बहुत ज़्यादा खिंचाव पड़े तो आप दोनों पैरों को मोड़कर सुखासन में बैठ जाएं, क्योंकि जो अभ्यास आप करेंगे वह आपको हाथों के मूवमेंट्स करने हैं। सबसे पहले मुष्टिका बंधन, हैंड क्लेंचिंग हम करेंगे। मुट्ठी को बंद करना व खोलना, परंतु किस प्रकार करना एक बार आप सामने देखेंगे। दोनों हाथों को कंधों के समानांतर सामने की ओर फैला लें।
श्वास भरते हुए अंगूठा अंदर और मुट्ठी पूरी बंद करें। श्वास छोड़ते हुए उंगलियों को पूरा खोल लें। चार से पाँच बार हम इसी प्रकार करेंगे पूरी स्ट्रेंथ के साथ। इनहेल, श्वास भरते हुए मुट्ठी बंद, श्वास छोड़ते हुए मुट्ठी खोल लें। थ्री, इनहेल, श्वास छोड़ते हुए फिर से मुट्ठी खोल लें। फोर, श्वास भरते हुए मुट्ठी बंद करें, श्वास छोड़ते हुए मुट्ठी खोल लें। अंतिम बार श्वास बंद करते हुए मुट्ठी बंद, श्वास छोड़ते हुए मुट्ठी खोल लें। यहीं से अगला अभ्यास रिस्ट बैंडिंग, मणिबंध नमन। आपको ऊपर और नीचे हथेलियों का मूवमेंट करना है रिस्ट जॉइंट से। श्वास भरते हुए हथेलियों को सामने की ओर लेकर आएं, उंगलियों को ऊपर की ओर खींचेंगे। श्वास छोड़ते हुए यही अभ्यास, उंगलियों को नीचे की ओर, हथेली अंदर की ओर। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। अंतिम बार श्वास भरते हुए ऊपर, पूरा खिंचाव, जैसे कि आप किसी दीवार को धक्का दे रहे हैं, पूरी उतनी ताकत के साथ, उतनी स्ट्रेंथ के साथ। और पुनः श्वास छोड़ते हुए हथेलियों को पूरा अंदर की ओर पलट लें, उंगलियों को सीधा ही रखें। यहीं से अगला अभ्यास, यदि आपके हाथों में थकान महसूस होती है तो आप बीच-बीच में विश्राम भी कर सकते हैं, परंतु हम अगला अभ्यास करने जा रहे हैं मणिबंध चक्र, रिस्ट रोटेशन। आपको हाथों को उसी प्रकार सामने रखना है, मुट्ठी बंद रखनी है और धीरे-धीरे हाथों की आपको रिस्ट जॉइंट से रोटेशन करनी है। ध्यान रहे, आप अभी जो रोटेशन करने जा रहे हैं आप दोनों हाथों से कर रहे हैं, आप एक एक हाथ से भी कर सकते हैं। चलिए, श्वास भरते हुए दोनों मुट्ठी को बाहर की ओर रखेंगे। इसमें आप चाहें तो नॉर्मल ब्रीदिंग भी कर सकते हैं, केवल आपको रोटेशन कंप्लीट करनी है। मुट्ठी को चारों दिशाओं में घुमाना है। चार से पाँच बार अभ्यास करेंगे। कोशिश करनी है दोनों हाथों के बीच में कंधों के बराबर दूरी बनी रहे ताकि आप प्रॉपर रोटेशन कर सकें। यहीं से आप चार से पाँच बार करने के बाद एंटी क्लॉकवाइज करेंगे, बाहर से अंदर की ओर घुमाएं एंटी क्लॉकवाइज चार से पाँच बार। आप स्वयं के अनुसार इस अभ्यास को बढ़ा सकते हैं। यह अभ्यास आपकी हैंड स्ट्रेंथनिंग के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। चलिए, यहीं से आप दोनों हाथों को विश्राम की स्थिति में भी लेकर आ सकते हैं। जो अगला अभ्यास है कोहनी नमन हम करेंगे, क्योंकि सारे जो अभ्यास हैं वह आपके हाथों को सामने की ओर फैलाते हुए आप अभ्यास करते हैं। प्रारंभिक स्थिति में हाथों में दर्द भी आपको हो सकता है, तो बीच-बीच में आप विश्राम करते रहेंगे। दोनों हाथों को पुनः सामने की ओर फैला लें, हथेलियां ऊपर की ओर रहेंगी।
आपको उंगलियों का स्पर्श कंधों से करना है, श्वास छोड़ते हुए। श्वास भरते हुए हाथों को आगे की ओर फैलाना है। श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे उंगलियों को कोहनी तक लेकर जाना है, परंतु आपकी कोहनी से कंधे बिल्कुल सीधे रहेंगे। आपको अपनी बाजुओं को नहीं हिलाना है, सीधी दिशा में रखना है। श्वास भरते हुए फिर से आगे करेंगे, केवल कोहनी से आप मूवमेंट कर रहे हैं। श्वास छोड़ते हुए कंधों का स्पर्श करें। तीसरा राउंड करेंगे, श्वास भरते हुए आगे की ओर, श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर, पुनः श्वास भरते हुए आगे की ओर, श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर। यहीं से अगला अभ्यास कंध चक्र। पुनः कंधों पर हाथों को इस प्रकार रखें जिस प्रकार आप कोहनी नमन कर रहे थे, या फिर आप बाहर की ओर भी रख सकते हैं। रोटेशन में आप सबसे पहले अपनी कोहनियों को आप आगे की ओर मिला लें, छाती के ठीक आगे। श्वास भरते हुए कोहनियों की दिशा को ऊपर की ओर लेकर जाएं, रोटेशन के साथ पीछे की ओर लेकर जाएं, श्वास छोड़ें। प्रॉपर रोटेशन के साथ फिर से आगे मिलाएंगे। एक चक्र पूरा हुआ, दूसरा चक्र करेंगे। Two, inhale up, exhale downward movement. फिर से श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास भरते हुए ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर लेकर आए। थ्री, ये जो आप चक्र कर रहे हैं क्लॉकवाइज, अब यहीं से एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। चलिए चक्र पूरा करें, एंटी क्लॉकवाइज। इस पीछे से आगे की ओर आप लेकर आ रहे हैं। श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर, श्वास भरते हुए पीछे की ओर खींचें। तीसरा राउंड करेंगे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर, श्वास भरते हुए ऊपर, अंतिम राउंड, श्वास छोड़ते हुए नीचे। दोनों हाथों को विश्राम की स्थिति में लेकर आएं, या आप चाहें तो दंडासन की स्थिति में भी विश्राम कर सकते हैं, ठीक है। परंतु अभी जो अभ्यास हम करने जा रहे हैं वह गर्दन के अभ्यास, नेक मूवमेंट्स हैं, किस प्रकार आपको करना है। जिन्हें कर गर्दन की जकड़न, कंधों की जकड़न रहती है, उनके लिए हाथों के अभ्यास व गर्दन को घुमाने वाले अभ्यास काफ़ी अच्छे हैं। सबसे पहला हम गर्दन को आगे पीछे घुमाना करेंगे। श्वास छोड़ते हुए आपको अपनी चिन को चेस्ट से लगाना है। श्वास छोड़ते हुए चिबुक को छाती से लगाएं, गर्दन को आगे की ओर घुमाएं। श्वास भरते हुए धीरे धीरे गर्दन को पीछे की ओर लेकर जाएं, अधिकतम जितना आप लेकर जा सकते हैं। ध्यान रहे आपके कंधे स्थिर रहें, ढीले रहें। पुनः श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर लेकर आएं। श्वास भरते हुए पीछे की ओर लेकर जाएं। श्वास भरते हुए आगे। यह अभ्यास हम तीन तीन बार कर रहे हैं। श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर। यहीं से फिर से गर्दन को सामान्य श्वास भरते हुए बीच में लेकर आएंगे। दाएं बाएं घुमाएंगे, जिस प्रकार हम दाएं बाएं साइड में घुमाते हैं। लंबा गहरा श्वास भरें। श्वास छोड़ते हुए बाएं कंधे का स्पर्श कान से कराएं।
ध्यान रहे, दूसरा कंधा स्थिर रहेगा। श्वास भरते हुए बीच में आए, श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर, दाएँ कान का कंधे से स्पर्श कराने का पूरा प्रयास पूरे खिंचाव के साथ। फिर से श्वास भरते हुए बीच में, श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर, श्वास भरते हुए बीच में, श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर। अंतिम बार करेंगे तीसरा अभ्यास। श्वास भरते हुए बीच में आए, श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर, श्वास भरते हुए पुनः बीच में आए, श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर पूरा खिंचाव गर्दन का। सामान्य स्थिति में श्वास भरते हुए यहीं से दाईं व बाईं ओर देखना हम करेंगे। इसी प्रकार श्वास भरें, श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर गर्दन घुमाएँ। गर्दन को इतना घुमाने का प्रयास करना है कि आपकी चिन आपके शोल्डर के ठीक सीधी लाइन में आ सके ऊपर की ओर। श्वास भरते हुए बीच में आए, श्वास छोड़ते हुए गर्दन को दाईं ओर घुमाएँ, श्वास भरते हुए बीच में। दूसरे चक्र को प्रारंभ करेंगे। श्वास छोड़ते हुए आएँगे, श्वास भरते हुए बीच में आए, श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर जाएँ। अंतिम तीसरा चक्र पूरा करेंगे। श्वास भरते हुए बीच में, श्वास छोड़ते हुए बाईं ओर, श्वास भरते हुए बीच में व श्वास छोड़ते हुए दाईं ओर। अगला व अंतिम अभ्यास करेंगे। पुनः गर्दन को सामान्य स्थिति में लेकर आएँ। अब आप जिस प्रकार ankle joint rotation, knee joint rotation, elbows का rotation, ankle joint rotation, wrist joint rotation कर रहे थे, उसी प्रकार गर्दन का भी हम गोल गोल घुमाने का अभ्यास करेंगे। नेक रोटेशन। आप आगे की ओर लेकर जाएँ गर्दन को, बाएँ से दाईं ओर, श्वास छोड़ते हुए फिर पीछे की ओर लेकर जाएँ, श्वास भरते हुए। रोटेशन कंप्लीट करेंगे। नीचे की ओर देखते हुए आप श्वास छोड़ रहे हैं, गोल गोल घुमाते हुए बाएँ से दाईं दिशा में, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर आएँ, श्वास भरते हुए पीछे की ओर जाएँ, गर्दन को पूरा घुमाते हुए पीछे की ओर, बस श्वास छोड़ते हुए आगे। यहीं से एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। चलिए दाएँ से बाईं ओर, दाईं ओर गर्दन लेकर जाएँ, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए नीचे से ऊपर की ओर, श्वास भरते हुए पीछे की ओर देखेंगे। जब जब आपकी गर्दन आगे की ओर आ रही है तो आप पूरा श्वास बाहर की ओर छोड़ेंगे। श्वास भरते हुए गर्दन को पीछे की ओर घुमाएँगे। इस प्रकार आप चार से पाँच बार क्लॉकवाइज और उसी प्रकार विपरीत दिशा में एंटी क्लॉकवाइज गर्दन को घुमाकर इस अभ्यास को पूरा करेंगे। श्वास प्रश्वास की लयबद्धता पवन मुक्तासन सीरीज में बनी रहेगी, जिससे कि आपके जोड़ों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है।
वह जो जोड़ों की जकड़न होती है वह दूर होती है। धीरे से वापस आएँगे। ध्यान रहे, यदि आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम है, गर्दन में किसी प्रकार का दर्द है, तो आप बहुत ज़्यादा गर्दन को ना खींचें। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की कंडीशन में आप गर्दन को आगे की ओर ना घुमाएं, केवल पीछे वाले आप मूवमेंट्स कर सकते हैं। कहीं से पुनः विश्राम की स्थिति में आ जाएं। बैठकर किए जाने वाले अभ्यास पूर्ण होने के बाद आप दंडासन में इस प्रकार विश्राम कर सकते हैं। यहीं से हम अगला अभ्यास पवनमुक्तासन भाग दो करने जा रहे हैं, जिसमें आप पीठ के बल लेट जाएंगे। धीरे से बाएं हाथ को पीछे लेकर जाएं। ध्यान रहे, जब भी आप लेटेंगे तो आपको बाईं ओर करवट लेकर लेटना है। दोनों पैरों को मिला लीजिए, पोजीशन लेंगे यहीं से। हाथ आपके शरीर के बगल में रहेंगे, जंघा के पास, हथेली ज़मीन से लगी हुई, सटी हुई, उंगलियां खींची हुई। जो हम अभ्यास आपके सामने लेकर आ रहे हैं, एक से दो बार हम इसका अभ्यास आपको करके बताएंगे किस प्रकार करना है। आप यदि अभ्यास नियमित रूप से करते हैं तो आप इसके चक्र को बढ़ा सकते हैं। दो से तीन, तीन से चार या पाँच बार आप अभ्यास करें नियमित। पहला अभ्यास आप उत्तान पादासन का करते हैं। धीरे से श्वास भरते हुए बाएं पैर को उठाना है। धीरे धीरे पैर को 30 डिग्री एंगल पर इतना उठाना है कि आपको अपने पैर का अंगूठा दिखे। श्वास भरते हुए जितनी देर आप रोक सकते हैं इस स्थिति में रुक रोके रहें सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ। पैर को नीचे विश्राम की स्थिति में लाते हुए धीरे से श्वास छोड़ें। इसी प्रकार दाएं पैर से श्वास भरते हुए ऊपर उठाएं। पाँच सेकंड तक इसी स्थिति में रुके। One, two, three, four, five. श्वास छोड़ते हुए नीचे लेकर जाएं। पुनः श्वास भरते हुए अब आप दोनों पैरों के साथ अभ्यास करेंगे। यदि दोनों पैरों से करने में कठिनाई होती है तो एक एक पैर से ही आप अभ्यास को बढ़ाएंगे। चलिए श्वास भरते हुए दोनों पैरों को ज़मीन से थर्टी डिग्री उठाएंगे। हथेलियों पर दबाव बनाकर रहें। ये सारे अभ्यास आपके उदर संस्थान को प्रभावित करने वाले अभ्यास हैं। एब्डोमिनल स्ट्रेंथनिंग के अभ्यास। धीरे से श्वास छोड़ते हुए दोनों पैरों को ज़मीन पर वापस लेकर आएं। उदर प्रदेश को ढीला छोड़ें। यहीं से अगला अभ्यास हम करेंगे चक्र पादासन, लेग रोटेशन। धीरे से बाएं पैर से श्वास भरते हुए पैर को अंदर की ओर उठाएं।
आप बाहर की ओर भी उठा सकते हैं, ऊपर की ओर। श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर लेकर आएँ। इसी प्रकार पूरे खिंचाव के साथ गोल गोल चक्र बनाने का प्रयास, लेग रोटेशन। थर्ड राउंड हम करने जा रहे हैं। श्वास छोड़ते हुए नीचे, चौथा अभ्यास, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, अंतिम बार पांचवा अभ्यास लेग रोटेशन का। यहीं से आप विपरीत दिशा में भी लेकर जाएँगे। पैर को ऊपर की ओर उठाएँ, श्वास छोड़ते हुए बाहर से नीचे की ओर लेकर आएँ। टू, इसी प्रकार आपने जितने क्लॉकवाइज फाइव राउंड कंप्लीट किए, आप एंटी क्लॉकवाइज विपरीत दिशा में भी पाँच राउंड पूरे करेंगे। तीसरा अभ्यास कर रहे हैं, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, पूरा दाएँ बाएँ ऊपर नीचे पैर पर खिंचाव महसूस करें। जितना अधिकतम बड़ा आप चक्र बना सकते हैं। धीरे से विश्राम की स्थिति में आएँगे। यही अभ्यास हम अपने दाएँ पैर से करेंगे। श्वास भरते हुए पैर को ऊपर की ओर उठाएँ, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। ध्यान रहे, जब आप ऊपर नीचे उठा रहे हैं तो आप गोल गोल चक्र बनाते हुए जा रहे हैं। टू, यदि आप अंदर की ओर लेकर आ रहे हैं तो आप बाहर की ओर भी लेकर जाएँगे गोल गोल चक्र बनाते हुए। थ्री, फोर, फाइव, दोनों पैरों से बराबर अभ्यास करें। यहीं से एंटी क्लॉकवाइज बाहर से अंदर की ओर। One, two, three, four, five. पांच चक्र पूरा होने के बाद विश्राम की स्थिति में आए। यदि आपको थकान महसूस होती है तो आप शवासन की स्थिति में भी विश्राम कर सकते हैं। पैरों में कंधों के बराबर दूरी रखें, पैरों को फैलाकर उंगलियों को बाहर की ओर ढीला छोड़ दें। हाथों को शरीर से थोड़ा दूरी पर स्थित रखें, उंगलियों को अधखुली स्थिति में, आंखें बंद। इस प्रकार आप विश्राम भी कर सकते हैं या फिर अपने चक्र को बढ़ा सकते हैं अगर आप आसानी से कर सकते हैं। यहीं से अगला अभ्यास करेंगे साइकिलिंग का पाद संचालन। चलिए दोनों पैरों को धीरे से आप पहले एक पैर को मोड़ लेंगे, जिस प्रकार साइकिल चलाते हैं। किसी भी एक पैर को मोड़िए, इस प्रकार आप मोड़ लेंगे और ऊपर की ओर लेकर जाइए जिस प्रकार साइकिल चलाते हैं। दूसरा एक पैर सीधा रहेगा, एक पैर मुड़ेगा। दोनों पैर से अभ्यास आप कर सकते हैं, चाहे तो प्रारंभिक स्थिति में एक एक पैर से भी कर सकते हैं। यहीं से एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। अभी आप आगे की ओर लेकर आ रहे थे, अब आप आगे से पीछे की ओर लेकर आएंगे। उल्टी साइकिल चलाते हुए पैर को खींचते हुए श्वास भरें, पैर को मोड़ते हुए श्वास छोड़ें। यहीं से दूसरे पैर से भी अभ्यास करते हैं। पीछे की ओर खींचेंगे, साइकिलिंग का मूवमेंट कंटिन्यू करेंगे, पैर को आगे की ओर लेकर जाएंगे श्वास भरते हुए।
कैसे विपरीत दिशा में करेंगे। श्वास भरते हुए सीधा करें, श्वास छोड़ते हुए पूरा मोड़ लें। आप एक एक पैर से करने के बाद दोनों पैर से भी अभ्यास कर सकते हैं। दोनों पैरों को मोड़ लें, पीछे की ओर श्वास भरें, वो ज़मीन से ऊपर की ओर उठाएँ पैरों को। साइकिलिंग स्टार्ट करेंगे यहीं से, दोनों पैरों को सीधा मोड़ते हुए पुनः सीधा, जैसे दो पैर से साइकिल चला रहे हैं हम, इसी प्रकार से आप अभ्यास करते हैं। इसका पूरा दबाव आपकी जंघा पर, आपकी कमर पर, कमर के निचले हिस्से पर व विशेष रूप से उदर संस्थान पर पड़ता है, जिससे आपकी मांसपेशियाँ सबल बनती हैं इन इन संस्थान की। यहीं से एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। अब हम आगे से पीछे की ओर लेकर जाएँगे। साइकिलिंग का जो सेम मूवमेंट है वो पीछे की ओर हो रहा है, विपरीत दिशा में हो रहा है। आगे की ओर लेकर जा रहे हैं, ऊपर की ओर उठाते हुए अपनी ओर मोड़ेंगे। श्वास भरते हुए सीधा करेंगे, श्वास छोड़ते हुए मोड़ लेंगे दोनों घुटनों को। इस प्रकार अभ्यास करने के बाद धीरे से पैरों को सीधा कर लें। कमर को रिलैक्स करने के लिए जो अगला अभ्यास होगा वह है झूलना लुढ़कना, रॉकिंग एंड रोलिंग। जिन्हें कमर में काफ़ी जकड़न महसूस होती है या योग अभ्यास के बाद हल्का फुल्का दर्द महसूस होता है, यह आपकी कमर को विश्राम देता है, शिथिलता प्रदान करता है। कमर की मसाज के लिए काफ़ी अच्छा व प्रभावशाली अभ्यास है। दोनों पैरों को मोड़कर छाती के पास रखते हैं। पैरों को इस प्रकार आप पकड़ लेते हैं कि आपके घुटने आपके छाती के पास रहें। सिर हल्का सा ज़मीन से उठा हुआ रहेगा। जब आप अभ्यास करते हैं आपको श्वास भरते हुए ऊपर की ओर पंजों के बल आना है, बैठने का प्रयास करना है। इस प्रकार आप अच्छे अभ्यास के लिए पंजों के बल भी आ सकते हैं, एड़ियाँ उठाते हुए। ध्यान रहे जब आप पीछे की ओर जाते हैं तो आपकी गर्दन हल्की सी मुड़ी हुई रहेगी ताकि एकदम से आपका सिर ज़मीन से ना लगे। यह अभ्यास आप रोलिंग वे में करेंगे, ऊपर नीचे लुढ़कते हुए आएँ, लुढ़कते हुए जाएं। अभ्यास लगातार बनाकर रखें। तीन से चार बार अभ्यास करें। स्पाइनल मसाज, यदि आपकी कमर में दर्द महसूस होता है तो यह अभ्यास काफ़ी अच्छा है, परंतु ध्यान दें स्पाइनल इंजरी या कोई भी ऐसा डिसऑर्डर, कोई भी ऐसे विकार अगर आपको है तो आप डॉक्टर की सलाह में किसी भी कुशल योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में ही अभ्यास करें। यहीं से ऊपर नीचे लुढ़कते हुए आप दाएं बाएं भी लुढ़केंगे। लेट कर शरीर को बाईं ओर लुढ़काना है, शरीर को दाईं ओर लुढ़काना है। दाएं बाईं ओर अभ्यास करें चार से पाँच बार।
अभ्यास पूर्ण होने के बाद पैरों को सीधा कर लें। अगला अभ्यास हम करेंगे सुप्त पवन मुक्तासन का। यह अभ्यास एक एक पैर से भी किया जा सकता है, दोनों पैरों से भी। तो जो अभी आपको अभ्यास करके दिखाया जा रहा है, वह दोनों पैरों से करके दिखाया जा रहा है। श्वास भरते हुए घुटनों को मोड़कर छाती के पास जैसे आप लेकर आए थे वैसे लेकर जाएँ और उंगलियाँ लॉक करके अपने घुटनों से इस प्रकार आप पकड़ लेंगे। श्वास अंदर रोक कर रखें और धीरे से नासिका या फिर आपको अपने माथे को घुटने से लगाना है। नहीं लग पा रहा है तो आपको लगातार प्रयासरत रहना है। श्वास जितनी देर आप रोक सकते हैं, जैसे पाँच के सेकंड के लिए one, two, three, four, five. श्वास छोड़ते हुए सिर को ज़मीन पर रखें, पुनः पैरों को सीधा कर लें। फिर से अंतिम बार हम यह अभ्यास दिखाने जा रहे हैं किस प्रकार करना है। दोनों घुटनों को श्वास भरते हुए मोड़ लें, छाती के पास लेकर आएँ, दोनों हाथों की उंगलियों को लॉक कर लें, श्वास को अंदर रोक कर रखें और धीरे से नासिका या माथा आपको लगाना है। पाँच सेकंड के लिए यदि आप रोक सकते हैं, क्षमता अनुसार एक, दो, तीन, चार, पाँच। श्वास छोड़ते हुए गर्दन ज़मीन पर रखें, पैरों को सीधा कर लें। यदि आप दो पैर से नहीं कर पाते हैं तो आप एक एक पैर से भी यह अभ्यास कर सकते हैं। यदि आपको श्वास रोकने में कठिनाई होती है तो केवल पवन मुक्तासन के इस अंतिम स्थिति में आए व जाएँ। यहीं से अगला अभ्यास सुप्त उदराकर्षण का। अभी जो आप अभ्यास करेंगे अंतिम दो अभ्यास, ये आपकी कमर को विश्राम देने के लिए, कमर की जकड़न को दूर करने के लिए काफ़ी प्रभावशाली अभ्यास है। धीरे से दोनों पैरों को मोड़ लें, ज़मीन पर रखें, पैरों में हल्का गैप, हाथों को मोड़कर सिर के ठीक नीचे रख लें। गर्दन आपकी हाथों के हल्की ऊपर रहेगी, पैरों में हल्का गैप रहेगा। सुविधानुसार आप अपने पैरों में गैप रख सकते हैं। आपको इस स्थिति में श्वास भरना है, एक बार आप ध्यान दें। श्वास छोड़ते हुए आपको अपने पैरों को दाईं ओर लेकर जाना है और गर्दन को बाईं ओर लेकर जाना है। ना आपके हाथ उठेंगे ना आपके कंधे, आपके कंधे व हाथ ज़मीन से लगे हुए रहेंगे। घुटनों का दबाव ज़मीन की ओर, गर्दन का दबाव उसकी विपरीत दिशा में रहेगा। श्वास छोड़ते हुए पुनः श्वास भरते हुए बीच में आए, श्वास छोड़ते हुए गर्दन को दाईं ओर घुमाएँ, पैरों की बाईं ओर दबाव दें। श्वास भरते हुए बीच में आए, वापस आए। आप यह अभ्यास दो से चार बार कर सकते हैं, हमने आपको एक बार करके दिखाया। दोनों पैरों को सीधा कर लें। यहीं से पवनमुक्तासन भाग दो का अंतिम अभ्यास आप किस प्रकार करेंगे? शव उदराकर्षण का अभ्यास। आपको एक पैर को मोड़कर रखना है, बाएँ पैर को घुटने के पास मोड़कर रख लें।
हाथों को कंधों के समानांतर बाहर की ओर फैला लें। हथेलियाँ ऊपर की ओर रहेंगी। या आप चाहें तो घुटने के ऊपर भी रख सकते हैं पैर को। श्वास भरना है आपको, श्वास छोड़ते हुए उसी प्रकार जिस प्रकार आपने इससे पहला अभ्यास किया था, पैर को घुटने को दाईं ओर लेकर जाना है, गर्दन को बाईं ओर। आप अभ्यास को और अच्छा करने के लिए घुटने के ऊपर भी रख सकते हैं पैर को। वह जो पैर आपका ज़मीन से लगा हुआ है उसे सीधा कर लें। पुनः श्वास भरते हुए बीच में आए, पैर को सीधा करें। दूसरे पैर से भी यही अभ्यास करेंगे। श्वास भरते हुए पैर को मोड़ लें। श्वास छोड़ते हुए घुटने के ऊपर रखें। श्वास छोड़ते हुए पैर को दाईं ओर, यदि आप बायां पैर उठाते हैं तो दाईं ओर, दायां पैर उठाते हैं तो बाईं ओर, गर्दन दाईं ओर रहेगी। कोशिश यह करनी है कि आपका घुटना ज़मीन से लग सके। पुनः श्वास भरते हुए बीच में आए, पैरों को सीधा कर लें। यह अभ्यास आप दो से चार बार या पाँच बार कर सकते हैं। अगला व अंतिम अभ्यास नौकासन का। श्वास भरते हुए आपको अपने पैरों को और कमर को इतना उठाना है कि आप एक नाव के समान आकार की स्थिति में आ सकें। यह अभ्यास आपको एक बार करके दिखाया जा रहा है, आप इसको रिपीट भी कर सकते हैं यदि आप स्वयं अभ्यास करते हैं। श्वास भरते हुए धीरे से पैरों को उठाएँ, ज़मीन से थोड़ा ऊपर उठाएँ, कमर, गर्दन व पीठ को ऊपर उठाएँ, हाथों को घुटने के पास रखें। नाव के समान आकृति, नौकासन। जितनी देर आप इस स्थिति में रुक सकते हैं उधर की मांसपेशियों पर पूरा दबाव व खिंचाव देते हुए रुकेंगे। श्वास छोड़ते हुए वापस आ जाएँगे। यह अभ्यास यदि तनाव को दूर करता है, यदि आप शवासन की स्थिति में आते हैं व बार-बार अभ्यास करते हैं तो यह आपके तनाव को दूर करता है, आपके मन को शांत करता है। इस प्रकार आज जो हमने अभ्यास किए वह पवनमुक्तासन भाग 1 व भाग 2 के अभ्यास थे।